सबसे पहले welcome back and thank you for 4500 subscriber. हमें और 500 सब्सक्राइबर चा-, चाहिए 5000 होने को, तो जल्दी से सब्सक्राइब करो। तो मुझे ये बहुत बढ़िया एक टेक्सचर पैक और Shaders मिला है, ये दोनों मिलके काफ़ी अच्छी जोड़ी बनते हैं। बहुत अच्छे डिटेलिंग्स है, बहुत माइन्यूट डिटेलिंग्स है, लेकिन बहुत अच्छे डिटेलिंग्स है।
नहीं? ये इसके दिल में खोट है।
ये थोड़ी थोड़ी चीज़ों को पॉप आउट करके बाहर लेके आते हैं और आप वीट सीड को देख सकते हो, मतलब कितना अच्छा है, इतना अच्छा कैसे हो सकता है। और ये ऑब्सिडियन पे रिफ्लेक्शन तो देख ही सकते हो, ऐसे रिफ्लेक्शन बहुत सारे चीज़ों में है, मैं काउंट नहीं कर सकता Minecraft में कितने सारे ब्लॉक्स हैं। और ये पटरियों को देखो कितना अच्छा लग रहा है, अल्ट्रा अल्ट्रा रियलिस्टिक। हम्म, और ये पेड़ के पत्तों को देखो, मतलब ट्रीज हैं पूरे चेंज हो चुके हैं, मतलब कुछ अलग ही गेम के लग रहे हैं, मतलब कोई अलग गेम के ट्रीज को लेके आके Minecraft में बिठा दिया गया है।
हमें तुम्हारे लक्षण बिल्कुल ठीक नहीं लग रहे, तुमसे ना हो पाएगा।
और ये आप पेड़ तो देख ही सकते हो, पेड़ कितने अच्छे हैं और इनके जो ट्रंक के टेक्सचर्स हैं, मतलब कितने अच्छे हैं आप देख सकते हो। और ऐसे बहुत सारे मैंने सिनेमैटिक शॉट्स लिए हुए हैं। तो ये मैं बता दूं, ये लो एंड पीसी के लिए नहीं है। मैं बोलता हूँ जिनके पास लो एंड पीसी है, ग्राफिक्स कार्ड नहीं है, वो बिल्कुल भी मत ट्राई करना ये टेक्सचर पैक और Shaders को। जिनके पास थोड़ा मीडियम एंड पीसी है और हाई एंड पीसी है, वो लोग बहुत अच्छे से इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करो, क्योंकि बस 2.1% लोगों ने सब्सक्राइब करके रखा है, तो जल्दी से सब्सक्राइब करो। हमें 5000 सब्सक्राइबर चाहिए, मतलब चाहिए ही, तो सब्सक्राइब करो। और बता रहा हूँ ये बहुत अच्छे व्यू देते हैं, क्या बताऊँ, मतलब ये खेल के कुछ अलग ही गेम लग रहे होंगे, जैसे कि जी टी ए 5 खेल रहे होंगे या रेड डेड रिडेम्पशन। उतने अच्छे भी नहीं है लेकिन है। Minecraft Minecraft नहीं लग रहा है, कुछ और ही गेम लग रहा है। ये RTX तो नहीं है, लेकिन RTX से भी अच्छा फील देता है। मतलब आप देख सकते हो कितना अच्छा रिफ्लेक्शन और स्मूथ लाइटिंग है, मतलब मैं पूरा दिन बैठ के खेल सकता हूँ इसके साथ। और ये पांडा तो हर एक चीज़ में अच्छे लगते हैं। तो क्या आपको ये Shaders ट्राई करने हैं? अगर ट्राई करने हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस लिंक में टेक्सचर और Shaders अलग-अलग दिए हुए हैं। ये Shaders इसके साथ सबसे अच्छा कॉम्पेटेबल है। मैंने बहुत सारे Shaders ट्राई किए, लेकिन ये वाला Shaders इसके साथ ही बहुत अच्छे से कॉम्पेटेबल हो चुके हैं। तो ये Shaders ही ट्राई करना इसके साथ।
और कोई Shaders करोगे तो कार्टून जैसा लगेगा, मुझे मत ब्लेम करना। ये टेक्सचर पैक लाखों में एक है, मतलब आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए अगर आप Minecraft के दीवाने हैं तो। तो आप तब तक देखो सिनेमैटिक्स, अच्छा लगे तो लाइक कर देना, नीचे कमेंट कर देना आपको पसंद आया कि नहीं पसंद आया, पसंद नहीं आया तो किस में इसमें क्या पसंद नहीं आया तो वो नीचे कमेंट करना, मुझे जान के खुशी होगी, मैं उसे वापस कर सकता हूँ। और हाँ, इसके बाद आपको टेक्सचर पैक का वीडियो चाहिए या Shaders का वीडियो चाहिए, नीचे डिस्क्रिप्शन, नीचे कमेंट करना। डिस्क्रिप्शन बता रहा हूँ, मतलब डिस्क्रिप्शन में भी काफ़ी सारे वीडियो होंगे, मतलब बहुत सारे वीडियो होंगे, मैं नाम नहीं लूँगा अभी। तो देखो, मज़े करो। और हाँ, ये वाला Shaders में मतलब लाइट का जो कंट्रोल है ना कितना अच्छा है, लेकिन ये वाला टेक्सचर पैक में मैंने देखा है जो वेपन्स का है, वेपन्स चेंज नहीं होते वो, मतलब किसी किसी टेक्सचर पैक में वेपन बहुत मॉडर्नाइज हो जाते हैं, लेकिन इसमें वेपन चेंज नहीं होता, बस सराउंडिंग्स और ब्लॉक्स ही चेंज होते हैं। काफ़ी अच्छा वेपन है और इसका पानी के नीचे भी अच्छा फील देते हैं। अगर आप पानी के नीचे <laughs> भी मज़ा लेना चाहते हो तो इसे ज़रूर लगा सकते हैं। और इसके सैंड में एक्स्ट्रा टेक्सचरिंग लगाए हुए है, जैसे कि पत्ते, थोड़े बहुत स्टिक्स गिरे हुए रहते हैं, वो भी काफ़ी अच्छा एड ऑन है इस Shaders में। और इस Shaders का सबसे फेवरेट पार्ट है मेरा इनका ट्रीज़, इनका ट्रीज़ और ऑब्सिडियन का ब्लॉक। मैं ऑब्सेस्ड हूँ इन दोनों चीज़ों से, मतलब कितना अच्छा है। मैंने बहुत सारे Shaders अभी तक ट्राई किए हैं, लेकिन इस ज-, ये जैसा Shaders नहीं है। तो thank you atmospheroftech मुझे सजेस्ट करने के लिए। तो मिलता है किसी और वीडियो में, तो तब तक आप ये सिनेमैटिक्स एंजॉय करो।